बाद आप सबका स्वागत है। थोड़ा सा मुश्किल था आज का स्टॉक्स न्यूज बनाना क्योंकि हर्षदा तो कोल्ड प्ले की लाइन में खड़ी हुई।
<laughs> कुछ नहीं मिला।
जब फ्री हुई तब उन्होंने स्टॉक्स न्यूज बनाया। टिकट मिले क्या?
नहीं।
आज के
मैं मैं उन लोगों से मिलना चाहती हूँ जिनको एक्चुअली बुक माई शो के वेबसाइट से टिकट मिले हैं, क्योंकि बहुत ही मुश्किल था वो, वर्स देन अ लॉटरी। तो स्टॉक्स एंड न्यूज़ से ही हम काम चला लेंगे आशीष। यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें जिस पर फोकस किया जाए। पहले तो सरकारी कंपनियां, जैसे आप मेंशन भी कर रहे थे कि ये भी देखिए एडिशनल सर्वेलेंस मैकेनिज्म में सरकार आ, सरकारी कंपनियों को डाला जा रहा है। यहाँ पर जो शुरुआत होगी स्टेज वन में हुडको, आईएफसीआई, इरेडा, एनबीसीसी, ऑयल इंडिया और आरवीएनएल जैसी कंपनियां हैं। सभी ओपन पोजीशंस पर आप 100% मार्जिन आपको देनी पड़ेगी अगर आप इन स्टॉक्स में पोजीशन ले रहे हैं। नए पोजीशन पर भी 100% तक की मार्जिन देनी पड़ेगी और सर्किट लिमिट 5% पर आएगी। 90 दिन के बाद वो रिव्यू रिव्यू किया जाएगा। ये फिलहाल कुछ डिटेल्स निकल कर आई हैं इन पांच स्टॉक से। फिर ये एएसएम के आ, आ, सिलसिले में ये सरकारी कंपनियां आ रही हैं। आ, इसके अलावा जो दूसरे स्टॉक्स है, Vodafone Idea सबसे चर्चित काउंटर पिछले वीकेंड का। Vodafone Idea ने एक अपडेट दिया है कि 3.6 बिलियन डॉलर की एक Mega Deal इन्होंने Sign कर ली है तीन ग्लोबल नेटवर्क पार्टनर्स के साथ, जिसमें नोकिया, एरिक्सन और सैमसंग है। ये कितना रिलीफ देता है वो देखना होगा, लेकिन एक Mega Deal इन्होंने Sign जरूर कर ली है। आ, साथ ही साथ पिछले हफ्ते हमने एनटीपीसी की खूब चर्चा की थी। अब एनटीपीसी जो इन्वेस्ट अपनी अलग-अलग इकाइयों में कर रहा है, आ, उसके तहत बीएचईएल के हाथ भी ऑर्डर्स लग रहे हैं। तो बीएचईएल ने नोटिफिकेशन दिया है कि 6100 करोड़ का ऑर्डर इनके हाथ लगा है एनटीपीसी के जरिए। 800 मेगावाट का जो थर्मल प्लांट इनको लगाना है सिप्ता में, वो दरअसल काम भेल को करना पड़ेगा, तो वो स्टॉक आप रेडार पर रखेंगे। टाटा स्टील ने बताया है कि कलिंगा नगर में जैसे एक्सपेक्टेड था कि एक ब्लास्ट फर्नेस कमीशन होने वाला था, वो कर दिया है। इसके तहत दरअसल क्रूड कैपेसिटी स्टील की ये एक्सपैंड होती हुई दिखाई देगी आठ एम टी पी ए तक। इस समय करीब तीन एम टी पी ए है। यहाँ पर लगभग सत्ताईस हजार करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट होता हुआ दिखाई दे रहा है, तो वो स्टॉक भी आज फोकस में है। दो तीन फार्मा कंपनियों पर नजरें रहेंगी। एक तो ग्लेनमार्क फार्मा, यूएसएफडीए की तरफ से औरंगाबाद की जांच हुई, वहां पर जीरो ऑब्जर्वेशन उभर कर आए हैं, ये पॉजिटिव है। डॉक्टर रेड्डीज ने कहा है कि यूएसएफडीए ने अपना गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस का रूटीन इंस्पेक्शन कंप्लीट कर लिया है। इनकी Bachupally Hyderabad based R and D centre में वहां पर भी मामला बंद हुआ है जीरो ऑब्जर्वेशंस के साथ, वो भी एक पॉजिटिव है। आरती ड्रग्स भी रेडार पर रखेंगे। यूएसएफडीए ने फॉर्म 483 इशू किया है, इनको सात ऑब्जर्वेशंस मिले हैं। महाराष्ट्र की तारापुर में जो एपीआई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, लेकिन कोई भी ऑब्जर्वेशन डेटा इंटेग्रिटी वाला नहीं है, तो वो भी एक थोड़ी सी रिलीफ ज़रूर है। भारत फोर्ज ने एक Sign किया है एसपीवी सनशोर एनर्जी के साथ, तो वो भी स्टॉक रेडार पर रखेंगे।
ओके, रखिए तमाम स्टॉक्स रडार पे, और जो जो कनेक्ट नहीं कर पाए कोल्ड प्ले वाले जोक से, गवियों का एक बैंड है, है ना, जो लाइव परफॉर्मेंसेस खासतौर उसके लिए जाना जाता है। और स्क्रीन में मेरे ख्याल से इन्हीं से पूछ सकती गाने, हम तीनों तो जवाब भी नहीं दे पाएंगे उनके गाने कौन से। ब्रेक ले रहा हूं, ब्रेक के उस पर लौट के आऊंगा तो इवेंट्स कैलेंडर और कमोडिटी स्ट्रैटेजी।